कुछ भी सुनने और समझने के लिए मन का मौन रहना आवश्चक है किन्तु मन मौन रहना नहीं जाता वो तो निरंदर कुछ ना कुछ कहता रहता प्रतिपत शब्दों का आक्रमन चलता रहता है मन पर और यही आक्रमन है जिसके कारण व्यक्ति कभी भी शब्दों के परे नहीं जा पाता जहां जीवन की सत्यता का बोट उसकी प्रतिप्शा कर रहा होता